प्रियजनों, प्रभु का वचन कहता है, संसार की ज्योति मैं हूं, जो मेरे पास आता है अंधकार में नहीं भटकेगा, उसे जीवन की ज्योति प्राप्त होगी। क्योंकि प्रभु ये वादा करता है कि परख कर देखो कि वह कितना भला है। उसने कहा, थके मांदे और बोझ से दबे हुए लोगों, तुम सब के सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा, मेरा जुआ अपने ऊपर ले लो। बाइबल हमें बताती है कि हमारा यहोवा परमेश्वर, इब्राहिम, इसहाक और याकूब का ईश्वर, हमारा वो सच्चा खुदा है और वह वो प्रभु है जो हमें स्वस्थ करता, हमें चंगाई देता है। जितने भी लोग उसके पास आते हैं वह उन्हें खाली हाथ कभी नहीं लौटाता है। आज की ये Praise and worship मैं प्रभु को समर्पित करता हूं और आप सबके लिए दुआ करता हूं। मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वक्त आप जहां कहीं भी हैं, चाहे अपने घर में हो या दफ्तर में, अगर आप यात्रा कर रहे हैं, अपनी गाड़ी में हैं, तो विश्वास के साथ इस Praise and worship में भाग लेना और प्रार्थना करना, और प्रभु आपको चंगाई प्रदान करेगा। निर्गमन ग्रंथ अध्याय 15 पद संख्या 26, प्रभु का वचन हमें बताता है कि मैं वो प्रभु हूं जो तुम्हें स्वस्थ करता है। तुम अपने प्रभु ईश्वर की आराधना करोगे, उसकी सेवा करोगे और वह तुम्हारे अन्न जल को आशीर्वाद प्रदान करेगा। और प्रभु कहता है, मैं तुमसे बीमारियां दूर रखूंगा। यह उसका वादा है और आज ये वादा आपके घर में पूरा होने पाए। आपके घर में, आपके परिवार में, आपके खेत खलिहानों में, दफ्तरों में प्रभु का मसा, उसकी आशीष उतरे और आपको चंगाई प्रदान करे। आज की ये Praise and worship विशेष रूप से हम उन तमाम बीमारों के लिए प्रार्थना करते हैं जो आपके घरों में बीमार हैं, आपके पड़ोस में बीमार हैं, जो अस्पतालों में पड़े हुए हैं। प्रभु यीशु उन्हें अपने पवित्र दाहिने हाथ से स्पर्श करे, चंगाई प्रदान करे। वो प्रेम से भरा हुआ परमेश्वर है, वो हम पर दया करना चाहता है, हमें अपनी दया से, चंगाई से, शांति से भरना चाहता है। आइए हम उसकी स्तुति करें, उसकी महिमा गाएं, प्रभु का धन्यवाद करें।
प्रेम से भरा मेरा यीशु,
प्रेम से भरा मेरा यीशु,
अपने प्रेम से भरने को,
अपने प्रेम से भरने को
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है।
दया से भरा मेरा यीशु,
दया से भरा मेरा यीशु,
अपनी दया से भरने को,
अपनी दया से भरने को
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है।
चंगाई से भरा मेरा यीशु,
चंगाई से भरा मेरा यीशु,
अपनी चंगाई से भरने को,
अपनी चंगाई से भरने को
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है।
शांति से भरा मेरा यीशु,
शांति से भरा मेरा यीशु,
अपनी शांति से भरने को,
अपनी शांति से भरने को
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है,
मुझे बुलाता है।
हालेलुया, यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद, प्रभु का वचन कहता है, स्त्रोत संख्या 41, पद संख्या 4, प्रभु उसे रोगशैया पर, सांत्वना देता, और उसका बिस्तर बदलता है।
हालेलुया। यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद। प्रभु का वचन कहता है, स्त्रोत संख्या 41, पद संख्या 4, प्रभु उसे रोगशैया पर सांत्वना देता और उसका बिस्तर बदलता है।
मैंने कहा, प्रभु मुझ पर दया कर, मुझे चंगा कर, क्योंकि मैंने तेरे विरुद्ध पाप किया है।
मैंने कहा, प्रभु मुझ पर दया कर, मुझे चंगा कर, क्योंकि मैंने तेरे विरुद्ध पाप किया है।
हालेलुया।
हालेलुया।
हे प्रभु यीशु, आपके पवित्र वचन के द्वारा मेरे जीवन में शांति आ जाए, चंगाई आ जाए।
हे प्रभु यीशु, आपके पवित्र वचन के द्वारा मेरे जीवन में शांति आ जाए, चंगाई आ जाए।
हालेलुया।
हालेलुया।
स्तोत्रकार कहता है, प्रभु दुखियों को दिलासा देता है
स्तोत्रकार कहता है, प्रभु दुखियों को दिलासा देता है और उनके घावों पर पट्टी बांधता है।
और उनके घावों पर पट्टी बांधता है। हे प्रभु यीशु, मैं अंगीकार करता हूँ, विश्वास करता हूँ, आप चंगाई दाता प्रभु हैं, जीवन दाता प्रभु हैं।
हे प्रभु यीशु, मैं अंगीकार करता हूँ, विश्वास करता हूँ, आप चंगाई दाता प्रभु हैं, जीवन दाता प्रभु हैं।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, Hallelujah.
प्रियजनों, आज दुनिया में अनेक लोग किसी न किसी कारणवश परेशान हैं। हर तरफ बुराई, शोषण, अत्याचार, लड़ाई झगड़े, मनमुटाव, और इंसान की जिंदगी ऐसे ही गुजरती जाती है। अधिकांशतः वो तनाव में रहता है। हो सकता है आप में से भी कुछ लोग इस वक्त बहुत तनाव में हों, और ये तनाव हो सकता है आर्थिक तंगी के कारण हो, हो सकता है कर्ज में डूबे हैं इसलिए आप परेशान हो, हो सकता है आपको इंस्टॉलमेंट भरने के लिए पैसा नहीं है, हो सकता है किसी से मनमुटाव है, हो सकता है कोई रोग ऐसा है जो आपको मन ही मन में खाए जाता है, हो सकता है आध्यात्मिक रूप से आप कमजोर हों। ये प्रातः वंदना, ये Praise and worship हमारे जीवन में उत्साह पैदा करती है। प्रियजनों, ये हमारे आत्मा के तारों को ईश्वरीय सामर्थ्य से जोड़ देती है। हमारा मन, हमारे विचार जब प्रभु की ओर उठते हैं तो हम उससे सामर्थ्य पाकर अपनी जिंदगी को बड़ी आसानी से गुजार सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर ने हमें अपनी इबादत करने के लिए बनाया है। आज की इस Praise and worship में हम आप सब के लिए प्रार्थना कर रहे हैं जो इस वक्त अस्पतालों में हैं, रोगशैया पर हैं। आप में से कुछ जो अस्थमा के रोग से पीड़ित हैं, जो लकवे की बीमारी से पीड़ित हैं, पैरालाइज के अटैक से परेशान हैं, हृदयघात से परेशान हैं, रीढ़ की हड्डी में जो दर्द रहता, साइटिका की समस्या से चल फिर नहीं सकते हैं, मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगा, प्रभु आपको आशीष और चंगाई प्रदान करें। इस वक्त हम प्रभु से दया की याचना करेंगे, शिफा मांगेंगे, क्योंकि प्रभु हमें शिफा देता है, अपनी कुदरत और कुवत से हमें भरता है। उसका वादा है, यदि तुम मेरे पास आओगे तो मैं तुम्हें खाली हाथ नहीं लौटाऊंगा। प्रभु ये कहता है, मेरा नाम लेकर तुम कुछ भी मांगोगे मैं तुम्हें वो प्रदान करूंगा। प्रभु कहता है कि हे पुत्र, मेरी बातों पर ध्यान दो, मेरी शिक्षा को कान लगाकर सुनो, और वह तुम्हें नवजीवन प्रदान करेगी और तुम्हारे शरीर को स्वस्थ करेगी। इस वचन को अंगीकार करेंगे। दाहिना हाथ उठाकर ये वचन दोहराएं। हालेलुया।
हालेलुया।
प्रभु ये कहता है, सूक्ति ग्रंथ अध्याय 4 पद संख्या 20, पुत्र मेरी बातों पर ध्यान दो,
प्रभु ये कहता है, सूक्ति ग्रंथ अध्याय 4 पद संख्या 20, पुत्र मेरी बातों पर ध्यान दो,
कान लगाकर मेरी शिक्षा सुनो,
कान लगाकर मेरी शिक्षा सा,
वह तुम में नवजीवन का संचार करेगी और तुम्हारे शरीर को स्वस्थ रखेगी।
वह तुम में नवजीवन का संचार करेगी और तुम्हारे शरीर को स्वस्थ रखेगी।
Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, Hallelujah.
आइए हम प्रभु के पास चलें, दया की याचना करें, प्रभु से क्षमा मांगें और प्रभु हमें क्षमा कर हमारी हड्डियों को स्वास्थ्य प्रदान करें। यीशु देता है शिफा अपनी कुदरत से, यीशु करता माला माल अपनी कुवत से।
यीशु देता है शिफा अपनी कुदरत से, यीशु करता माला माल अपनी कुव्वत से।
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah.
यीशु देता है शिफा अपनी कुदरत से, यीशु करता माला माल अपनी कुवत से।
यीशु देता है शिफा अपनी कुदरत से, यीशु करता माला माल अपनी कुव्वत से।
जी हाँ प्यारे भाइयों और बहनों, यीशु हमें शिफा देता है। हमारे गुनाहों की माफ़ी उसके पास है। यीशु मसीह ने डाकू को क्षमा कर दिया जो उसके साथ क्रूस पर लटकाया गया था। उसने रक्तस्राव स्त्री को चंगा कर दिया। उसके अंदर से शक्ति निकली और वो चंगी हो गई। व्यभिचार में पकड़ी गई स्त्री को उसने क्षमा किया। मरियम मगदलेना के अंदर से उसने 7 अपदूत निकाले। जब वो प्रायश्चित करते हुए रो रो कर यीशु के पैरों को अपने आंसुओं से भिगोती रही और अपने केशों से उसके चरणों को पोंछती रही, तो प्रभु यीशु ने उस पर दया की और उसके पापों को क्षमा किया। उसकी महिमा, उसकी कुव्वत और उसका जलाल ऐसे ही मेरे और आपके जीवन में आज प्रभु प्रकट करेगा। आपके जीवन में जो इस वक्त मेरे साथ आत्मा में एक हैं, इस वक्त बंदगी कर रहे हैं, प्रभु आपके घर में, आपके परिवार में, आपके आटा गूंदने की परात को, आपके रोग शैया को ब्लेस करे, आशीष प्रदान करे। रूह का दुगना मसा आपके घर में उतरे और प्रभु के लहू से वो आपको ब्लेस करे और शांति और चंगाई प्रदान करे। उसके सामर्थ में बढ़ते सब जाओ, नया जीवन उसी से सब पाओ।
उसके सामर्थ्य में बढ़ते सब जाओ, नया जीवन उसी में सब पाओ।
उसके सामर्थ में बढ़ते सब जाओ, नया जीवन उसी से सब पाओ।
उसके सामर्थ्य में बढ़ते सब जाओ, नया जीवन उसी से सब पाओ।
तुझको भरेगा सदा अपनी कुदरत से, यीशु करता माला माल अपनी कुव्वत से।
तुझको भरेगा सदा
अपनी कुदरत से, यीशु
करता माला माल अपनी कुव्वत से।
Hallelujah, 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 hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
यीशु देता है शिफा अपनी कुदरत से, यीशु करता माला माल अपनी कुव्वत से।
यीशु देता है शिफा अपनी कुदरत से, यीशु करता माला माल अपनी कुव्वत से।
यीशु करता माला माल अपनी कुव्वत से,
यीशु करता माला माल अपनी कुव्वत से।
हालेलुया, यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद, यीशु की आराधना हो, यीशु की महिमा हो, यीशु को धन्यवाद।
हालेलुया। यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद, यीशु की आराधना हो, यीशु की महिमा हो, यीशु को धन्यवाद।
हे प्रभु यीशु, आपके वचन आत्मा और जीवन है।
हे प्रभु यीशु, आपके वचन आत्मा और जीवन है।
आपके वचनों में अनंत जीवन का संदेश है।
आपके वचनों में अनंत जीवन का संदेश है।
हे प्रभु यीशु, हमें किसी जड़ी बूटी के लेप से स्वास्थ्य लाभ नहीं हुआ, बल्कि तेरे शब्द ने उसे चंगा किया था।
हे प्रभु यीशु, हमें किसी जड़ी बूटी के लेप से स्वास्थ्य लाभ नहीं हुआ, बल्कि तेरे शब्द ने उसे चंगा किया था।
Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, Hallelujah.
प्रभु ये कहता है, मैं उसे स्वास्थ्य प्रदान करूंगा।
प्रभु यह कहता है, मैं उसे स्वास्थ्य प्रदान करूंगा।
हालेलुया।
हालेलुया।
हे प्रभु, मुझे स्वस्थ कर और मैं चंगा हो जाऊंगा।
हे प्रभु, मुझे स्वस्थ कर और मैं चंगा हो जाऊंगा।
मेरा उद्धार कर, तभी मेरा उद्धार होगा, क्योंकि मैं तेरी स्तुति करता हूं।
मेरा उद्धार कर, तभी मेरा उद्धार होगा, क्योंकि मैं तेरी स्तुति करता हूं।
हालेलुया।
हालेलुया।
प्रभु कहता है, मैं तुम्हें चंगा करूंगा, मैं तुम्हारा घाव भर दूंगा।
प्रभु कहता है, मैं तुम्हें चंगा करूंगा, मैं तुम्हारा घाव भर दूंगा।
यह प्रभु की वाणी है।
यह प्रभु की वाणी है।
Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, Hallelujah.
प्रियजनों, बाइबल हमें बताती है कि प्रायश्चित और स्वीकृति में ही तुम्हारा कल्याण है। केवल बाइबल एक ऐसी किताब है जो प्रायश्चित के विषय में हमें बताती है। और जब इंसान प्रायश्चित के साथ प्रभु के पास लौटकर आता है तो प्रभु उसे क्षमा करता है, उसे चंगा करता है। इस वक्त प्यारे भाइयों और बहनों, हम प्रभु के पास चलें। वो हमसे वादा करता है कि जो मेरे पास आएगा अंधकार में नहीं भटकेगा। प्रभु हमारा चरवाहा है, हमें किसी बात की कमी नहीं है। वो हमें हरे मैदानों में ले चलता है और नया जीवन का संचार हमें करता है। दाहिना हाथ उठाकर हम इस भजन को दोहराएंगे और अपनी प्रार्थना को समर्पित करेंगे। प्रभु मेरा चरवाहा है,
प्रभु मेरा चरवाहा है,
मुझे किसी बात की कमी नहीं।
मुझे किसी बात की कमी नहीं।
वह मुझे हरे मैदानों में बिठाता
वह मुझे हरे मैदानों में बिठाता
और शांत जल के पास ले जाकर
और शांत जल के पास ले जाकर
मुझ में नवजीवन का संचार करता है।
मुझ में नवजीवन का संचार करता है।
वह मुझे धर्म मार्ग पर ले चलता है,
वह मुझे धर्म मार्ग पर ले चलता है,
चाहे अंधेरी घाटी होकर जाना पड़े,
चाहे अंधेरी घाटी होकर जाना पड़े,
मुझे किसी अनिष्ट की शंका नहीं,
मुझे किसी अनिष्ट की शंका नहीं,
क्योंकि तू मेरे साथ रहता है।
क्योंकि तू मेरे साथ रहता है।
मुझे तेरी लाठी तेरे डंडे का भरोसा है।
मुझे तेरी लाठी तेरे डंडे का भरोसा है।
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 Hallelujah.
तू मेरे शत्रुओं के देखते देखते
तू मेरे शत्रुओं के देखते देखते
मेरे लिए खाने की मेज सजाता है।
मेरे लिए खाने की मेज सजाता है।
तू मेरे सिर पर तेल का विलेपन करता
तू मेरे सिर पर तेल का विलेपन करता
और मेरा प्याला लबालब भर देता है।
और मेरा प्याला लबालब भर देता है।
इस प्रकार तेरी भलाई और तेरी कृपा से
इस प्रकार तेरी भलाई और तेरी कृपा से
मैं जीवन भर घिरा रहता हूँ।
मैं जीवन भर घिरा रहता हूँ।
मैं चिरकाल तक
मैं चिरकाल तक
प्रभु के मंदिर में निवास करूंगा।
प्रभु के मंदिर में निवास करूंगा।
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, Hallelujah.
दोनों हाथों को सीने पर लगाएं, प्रभु का स्पर्श महसूस करें। उसका सानिध्य आपको घेरे हुए हैं। पवित्र आत्मा आप पर उतरने वाला है। उसका सामर्थ्य आपके जीवन में छा जाए, उसका अभिषेक आपको मिले। चंगा करने वाला, दिशा प्रदान करने वाला, सामर्थ्य देने वाला, सूखी हड्डियों को फिर से हरा बनाने वाला परमेश्वर है। प्रभु से कहना कि हे प्रभु, फिर से वो आग बरसा जिससे कि हमारा जीवन बदल जाए। फिर से वो तूफान आने दे जिससे कि हमारी जिंदगी में तेरा मसा उतरे, तेरा सामर्थ्य, तेरा अभिषेक हमें मिले और हम तेरी हजूरी में रहकर तेरी महिमा कर सकें। जितने भी लोग इस वक्त मेरे साथ प्रार्थना में जुड़े हैं, अपने दोनों हाथों को खोलें और पवित्र आत्मा की अगुवाई में जाएं, क्योंकि बाइबल हमें बताती है जब तक पवित्र आत्मा तुम पर ना उतरे तुम में से कोई भी नहीं कह सकता कि यीशु ही प्रभु है। बहने दे उस हवा को, छू ले जो हर एक दिल को, तेरा दर्शन मुझे मिले। करता हूँ प्रार्थना तुझसे। बड़े विश्वास के साथ, पूरी भक्ति से, आत्मा और हृदय की सच्चाई से हम पवित्र आत्मा का सामर्थ्य मांगे।
फिर से वो आग बरसा दे, फिर से तूफान आने दे, तेरी महिमा से तेरे सामर्थ से फिर से तू अभिषेक कर दे। फिर से वो आग बरसा दे, फिर से तूफान आने दे, तेरी महिमा से तेरे सामर्थ से फिर से तू अभिषेक कर दे। आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा,
आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा।
पवित्र आत्मा का सामर्थ्य आप पर उतरे। आप में से जो बीमार हैं, लाइलाज बीमारियों से पीड़ित हैं, लकवे की बीमारी, कैंसर की बीमारी, रीढ़ की हड्डी के रोग, हड्डियों की बीमारी, नसों के सूखने की बीमारी, वेरिकोसिस when की जो समस्या से पीड़ित हैं, साइटिका की बीमारी से जो पीड़ित हैं, सूखी नसों से जो पीड़ित हैं, ब्रेन ट्यूमर, पेट की रसौलियां, गर्भ की रसौलियां, पित्त की पथरियां यीशु के पवित्र लहू से जल के राख हो जाएं। आइए पवित्र आत्मा अधिकार लीजिए। हे प्रभु यीशु, तेरे रूह का मसा इनके ऊपर उतरे, अपने चंगाई भरे हाथ से इन्हें स्पर्श कर। मैं तेरा दास मूसा के जैसे इन हाथों को उठाता हूँ, प्रायश्चित करता हूँ, तेरे इन बच्चों के लिए प्रार्थना करता हूँ, इन्हें अपने पवित्र लहू से मसा कर। Right now be healed, be cleansed in the name of Jesus. यीशु के पवित्र लहू से आप सभी को विलेपन करता हूँ। आपके घर के चारों कोनों में रक्षा स्तंभ लगे, आपकी रोगशैया प्रभु के पवित्र लहू से ब्लेस हो जाए। सारी अंधकार की शक्तियां, हर प्रकार की रोग बीमारी आपके शरीर से निकले और क्रूस के नीचे जल के राख हो जाए। बहने दे उस हवा को, छू ले जो हर एक दिल को, तेरा दर्शन मुझे मिले, करता हूँ प्रार्थना तुझसे। बहने दे उस हवा को, छू ले जो हर एक दिल को, तेरा दर्शन मुझे मिले, करता हूँ प्रार्थना तुझसे।
आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, मिलके गाओ। आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा। कोई है जो आंसुओं को बहाकर प्रार्थना कर रहा है, प्रभु आपके आंसुओं को देख रहा है, आपको चंगाई का वरदान दे रहा है। कोई है जो गुप्त रोगों से पीड़ित है, यीशु आपको आज अपने पवित्र लहू से ब्लेस करता है। आपकी नस नस में प्रभु यीशु का पवित्र लहू जो शांति स्थापित करता है, जिस लहू से उसने हमें खरीदा, जो लहू हमें शुद्ध करता है, जो लहू उसने बहाया, जिसके द्वारा उसने प्रायश्चित किया, ये लहू आपके शरीर की नस नस में बह जाए और आपको चंगाई प्रदान करे। कोई है जिसे रक्त स्राव की बीमारी है और वो इस वक्त हमारे साथ प्रार्थना में एक मन होकर प्रार्थना कर रहा है, प्रभु आपको इस बीमारी से आजाद करता है। आपकी बीमारी प्रभु यीशु की कृपा से बड़ी नहीं है, उसकी कृपा आपके लिए पर्याप्त है। इस वक्त प्रभु के नाम पर आप चंगे हो जाएं। कोई है जो बेड रिडन है, यीशु मसीह आपको पवित्र दाहिना हाथ बढ़ाकर स्पर्श कर रहे हैं। प्रभु का अभिषेक महसूस करना और चंगाई ग्रहण कर उठो और चलो फिरो यीशु के नाम पर, उसके वचन के सामर्थ्य से, उसके पवित्र सामर्थी नाम से मैं अधिकार लेते हुए आज्ञा देता हूं कि उठो और चलो फिरो, अपनी बीमारी से आजाद हो जाओ। तू बदल दे मेरे मन को, दे आशीष इस जीवन को, तेरी करुणा हम पे बरसे, अपने मार्ग पे चला हमको। तू बदल दे मेरे मन को, दे आशीष इस जीवन को, तेरी करुणा हम पे बरसे, अपने मार्ग पे चला हमको। आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, मिलके गाओ। आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ विश्वास के साथ। आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा। दोनों हाथ उठाकर स्तुति करेंगे। Hallelujah, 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 hallelujah. धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। आइए प्रभु यीशु, अधिकार लीजिए, अधिकार लीजिए तेरे इन बच्चों पर। रोग शक्ति बीमारियों से इन्हें आजाद कीजिए। मैं तेरा दास तेरे चरणों में समर्पित करता हूँ। तेरे इन बच्चों को जो इस वक्त ऑनलाइन प्रार्थना में भाग ले रहे हैं, तेरा आत्मा इन्हें स्पर्श करे, चंगाई प्रदान करे। Hallelujah, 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 hallelujah. अपने दोनों हाथों को सीने से लगाएं, सिरों को झुकाएं। मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगा, प्रभु आपको आशीष प्रदान करें। दया करने वाले, चंगा करने वाले यीशु राजा, तेरे पवित्र दाहिने हाथ से तेरे इन बच्चों को स्पर्श कर, इन्हें मसा कर। जिनके शरीर की नसें सूखी हुई हैं, ब्रेन ट्यूमर से परेशान हैं, सर्वाइकल के रोग से पीड़ित, अस्थमा के रोग से पीड़ित हैं, इन पर दया कर। तमाम लाइलाज बीमारियों से, अस्थमा, शुगर की बीमारी, स्किन के इन्फेक्शन, पेट की बीमारियां, लीवर के रोग यीशु के पवित्र लहू से जल के राख हो जाए। तू चंगाई दाता प्रभु है, दया करने वाला प्रभु है। तेरा वादा है कि तू हमारे अन्न जल को आशीष प्रदान करेगा और बीमारियां हमसे दूर रखेगा। आज तेरे इन बच्चों पर दया कर दे, तेरी आत्मा इन पर अधिकार ले। जितने लोगों ने इस वचन को दोहराया है और इस बंदगी में भाग लिया है, जो इस वक्त नतमस्तक होकर प्रार्थना कर रहे हैं, हे प्रभु इनके जीवन में तेरा आशीष सदा बना रहे। तेरी पवित्र आत्मा इन पर अधिकार ले। तेरे पवित्र लहू से इनके घरों के चारों ओर बाड़ा लगाता हूं। इनके चौखटों बिछौनों को, इनके घर के आटा गूंदने की परात को आशीष प्रदान कर। अपने पवित्र लहू से इन्हें ब्लेस कर दीजिए। तेरे स्वर्गदूतों का संरक्षण इन्हें प्रदान कर।
मैं मूसा के जैसे हाथों को उठाता हूं, प्रायश्चित करता हूं तेरे इन बेटे बेटियों के लिए जो इस वक्त अपने घरों में एकत्र होकर तेरी बंदगी कर रहे, तेरी हुजूरी में इकट्ठे हुए हैं। जैसा इन्होंने विश्वास किया इनके जीवन में पूरा हो जाए। इनके दफ्तरों में, खेत खलियानों में, इनकी यात्राओं में, इनकी गाड़ियों में आशीष प्रदान कर। जो इस वक्त यात्रा कर रहे हैं वो तेरे पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से भर जाए। प्रभु गाड़ी चालकों को आशीष प्रदान कर और सभी यात्रियों को संरक्षण प्रदान कर। हम तेरे चरणों में आए हैं, हम पर दया कर। तेरा वादा है जहां पर दो या तीन मेरे नाम से एकत्र होते मैं उनके बीच में हाजिर रहता हूं। ये हमारा विश्वास है, हम तुझ पर आस रखते हैं क्योंकि तू हमारी प्रार्थना को सुनता और कबूल करता है। हे प्रभु यीशु, हमारी ये Praise and worship और हमारी बंदगी तुझे पसंद आए। तेरे स्वर्गदूत हम पर अपना संरक्षण प्रदान करें। हमारी प्रार्थना सुन ले उद्धार करता यीशु प्रभु के द्वारा। आमीन, आमीन, आमीन।